IPL 2021 में खिताबी सबना पूरा करने के लिए इस प्लेंग 11 के साथ उतर सकती है RCB की टीम नमस्कार दूर्सों स्वागत है आपका टॉप वर्ड वाइड क्रिकेट की एक और नए वीडियो में पिछले साल इंडियन प्रीमियर लीग में रॉयल चेलेंजर देंगलूर ने खराप्र दसन कर अंत करते हुए प्लेयाउफ में प्रवेश किया था हाला कि इलिमिनेटर मुकाबले में उससे सनराइजर सहिदराबाद की हाथो हार का सामना करना करना पड़ा था विराटकोली के नेतरत में आरसीबी ने लगतार चार मुकाबले हारने के बाद भी प्लेयाउफ में कदम रखा था आरसीबी ने आईपियल 2020 में अपने अभियान की सुर्वा सनराइजर सहिदराबाद पर दस रन की जीत के साथ की थी कुल मिला कर देखें तो पिछले सीजन में आरसीबी का परफॉरमस मिला जुला ही रहा था नौ अप्रेल से आईपियल के चौदवे सीजन का आगाज हो रहा है रॉयल चैलेंजर बेंगलूर ने अब तक कभी आईपियल का खिताब नहीं जीता है ऐसे में विराट कोली और टीम की कोसी सोगी की वाई आईपियल 2021 में इस सूखे को खत्म करें इस साल फ्रेंचाइजी ने 10 खिलाडियों को रिलीज किया और 8 नए खिलाडियों को खरीदे उन्होंने सबसे ज़्यादा रुपाय आल राउनर ग्लेन मैक्सवेल और कायल जैमिसन पर खर्च किये 8 खिलाडियों के टीम में सामिल किये जाने से उनकी योजना में भी बड़ा बदलाओ दिखाई देगा RCB के प्रभाव शाली जोस फ्लेप की बिग बैस लीग में जबर्जस फर्म देखनों को मिली थी 23 वर्षी जोस दूसरे सबसे अधिकरन बनाने वाले खिलाडी थे विकेट के पीछे भी उनका प्रदासन सांदार रहा था इस महा के सुरू में जोस ने निजी कारणों से आई पील से अपना नाम वापस ले लिया जोस ने 2020 आई पील में डेब्यू किया था और पांच पारियों में केवल 78 रन बनाए थे हाला कि RCB ने निजी लेंड को फिन एलेंड को उनके रिप्लेस्मेंट के रूप में सामिल किया है एलेंड ने बांगलादेश के खिलाब डेब्यू किया प्लेंग 11 का हिस्सा हो सकते हैं दोस्तों आप भी RCB के प्लेंग 11 के समद्ध में अपनी महत्पूर्ण रहा हमें कमेंट जरूर कीजेगा ज़दा जानगारी और क्रिकेट के अनने तमाम खपरों के लिए चैनल को सब्स्क्राइब करें अगर आपको मना ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और सेर जरूर करने धन्यवाद